नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे haryana GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जो है पहले भी आए हुए हैं और इस प्रकार के क्वेश्चन जो एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। और दोस्तों अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे आप ऊपर कोने में आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी प्राप्त कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या जो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है वहां पर जाकर आप तक की जितनी भी वीडियो है सभी को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो हम महत्वपूर्ण पचास क्वेश्चनों करेंगे तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, तेईस सितंबर अठारह सौ तिरसठ को राव तुलाराम की मृत्यु कहाँ हुई थी? पाकिस्तान, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ या काबुल में? तो सी आंसर रहेगा ऑप्शन डी, काबुल में, और ये जो अब पाकिस्तान में पड़ता है। नेक्स्ट आएगा, आदिबद्री नामक जो पौराणिक गांव है ये किस जिले में स्थित है? यमुनानगर, भिवानी, सिरसा या रेवाड़ी में? तो आदिबद्री जो स्थान है ये यमुनानगर में स्थित है और यहाँ पर जो कलेसर पार्क है ये भी, कलेसर जो राष्ट्रीय उद्यान है ये भी बहुत प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, गुरुग्राम के समीप स्थित जो सराय अलवर्दी नामक गांव में किस मुस्लिम शासक के काल की मस्जिद विद्यमान है? अलाउद्दीन खिलजी, बाबर, फिरोज शाह तुगलक या हुमायूं? तो सी आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन ए, अलाउद्दीन खिलजी जो मुस्लिम शासक था इसकी जो है मस्जिद वहाँ पर विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, चंडीगढ़ में लोकसभा सदस्यों की संख्या एक, चार, तीन या पाँच? तो ये रहेगी एक। सी आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, चंडीगढ़ में जो है उन्नीस सौ छियासी में स्थापित जो सुखना झील थी ये वन्य अभयारण्य कितने जो है किलोमीटर में फैला हुआ है? पच्चीस पॉइंट चार दो या बयालीस पॉइंट छः पाँच, पैंतीस पॉइंट चार जीरो वर्ग किलोमीटर या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो ये जो अभयारण्य है सुखना झील तो ये पच्चीस पॉइंट चार दो वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और दोस्तों एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि चंडीगढ़ में जो झील है इसका क्या नाम है? तो वहाँ पर जा सुखना झील है।
और इसे जीवित व्यक्ति का दर्जा मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में राजधानी होने का जो गौरव है ये किस नगर को मिला था? स्थानेश्वर, पानीपत, पटियाला या इनमें से कोई नहीं? तो ये मिला था स्थानेश्वर को। तो प्राचीन भारत में राजधानी होने का गौरव जो है स्थानेश्वर को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, पानीपत का प्राचीन नाम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम की दृष्टि से। थानेसर, स्थानेश्वर, पनप्रस्थ या इनमें से कोई नहीं? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, पनप्रस्थ के नाम से जो है इसके प्राचीन काल में जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, कौन सा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है ये हिसार में स्थित है? N H ten, five, twelve या फिफ्टीन, इनमें से कौन सा राजमार्ग है जो ये हिसार में स्थित है? तो सी आंसर रहेगा हमारा option A, N H ten जो है ये राष्ट्रीय जो राजमार्ग है ये हिसार में स्थित है और इस पर जो है एक फिल्म भी बनी हुई है एन एच टेन नाम से। नेक्स्ट आएगा यमुनानगर का पुराना नाम, दुल्लापुर, रोहतक, अब्दुल्लापुर या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर जो है ये ऑप्शन सी रहेगा, अब्दुल्लापुर को जो है यमुनानगर, ये जो यमुनानगर है वर्तमान में इसका जो प्राचीन नाम है ये अब्दुल्लापुर था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन जो सूचांक है 2018-19, इसमें स्वास्थ्य प्रणाली मजबूत करने के विभिन्न मानदंडों पर मानदंडों पर अच्छा प्रदर्शन के कारण किन पांच राज्यों को पुरस्कृत किया गया है? तो इसमें जो है ये पांच राज्य कौन से रहेंगे? सो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, हरियाणा, असम, केरल, पंजाब, दादरा और नगर हवेली जो है राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। तो इस प्रकार से जो है पांच राज्य हैं जिनको पुरस्कृत किया गया है। अगला क्वेश्चन रहेगा, अम्बाला नगर की स्थापना तो ये किन के द्वारा की गई थी? अम्बा राजपूत, महेंद्र सिंह, शहीद नाहर सिंह या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो सही आंसर है ऑप्शन ए अम्बा राजपूत। और जो अम्बाला है इसे वैज्ञानिक उपकरणों के लिए भी जाना जाता है और मिक्स सिटी के रूप में भी जो है इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा स्पोर्ट यूनिवर्सिटी के पहले चांसलर का नाम। एग्जाम की दृष्टि से जो है क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा।
तो यहाँ पर जो स्पोर्ट यूनिवर्सिटी है इसके पहले चांसलर कौन हैं? गौतम गंभीर, कपिल देव, वीरेंद्र सहवाग या बजरंग पुनिया। तो ये कपिल देव है और ये जो यूनिवर्सिटी है ये सोनीपत के राई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर जी, इन्होंने राज्य में कोरोना वायरस से लड़ने व निम्न आयु वर्ग के लोगों के लिए कितने करोड़ रुपए की प्रति माह की वित्तीय पैकेज की घोषणा की है? पाँच सौ, एक हज़ार, बारह सौ या दो हज़ार करोड़ रुपए। सो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, बारह सौ करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानिया कस्बे का पुराना नाम। ये जो रानिया जो है इसके जो पुराना नाम है ये इनमें से क्या था? राजबपुर, राजनगर, रायबीरू या इनमें से कोई नहीं। तो ये था राजबपुर, राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। हमारा अगला क्वेश्चन है, नारायणगढ़ नामक कस्बा किसने बसाया था? एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहेगा। राजा हुकमचंद, लक्ष्मी नारायण, राजा बीरबल या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, राजा लक्ष्मी नारायण ने जो है ये जो नारायणगढ़ नाम जो कस्बा है ये बसाया था। अगला क्वेश्चन रहेगा, बौद्ध काल के किन महाजनपदों में आधुनिक हरियाणा के जो क्षेत्र है ये शामिल थे? ऑप्शन रहेंगे कुरु और पंचाल, कौशल और वज्जी, सूरसेन और अवंती, अस्मक और वत्स। राइट आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा। तो बौद्ध काल के जो कुरु और जो पां-, पांचाल जो महाजनपद है इसमें आधुनिक हरियाणा के क्षेत्र शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्न में से किसने जो पटौदी रियासत है इसमें प्रजामंडल आंदोलन का नेतृत्व किया? ऑप्शन है नवाब पटौदी, लाला काकाराम, बाबू दयाल शर्मा या बलदेव शर्मा। तो सी आंसर है ये ऑप्शन सी, बाबू दयाल शर्मा। अगला क्वेश्चन रहेगा, इनमें से किसे आदिल शाह ने अपना प्रधानमंत्री बनाया था? हेमचंद्र, महिपाल, अनंगपाल, ये सभी। जो सही आंसर है ये ऑप्शन ए रहेगा, हेमचंद्र, इसे हेमू के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन है, पंडित दीनदयाल शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? रेवाड़ी में, हिसार में, हंसी में या झज्जर में? सही आंसर है जो है ये ऑप्शन डी रहेगा, झज्जर में। पंडित दीनदयाल शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये झज्जर में हुआ था। हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य में कितने विश्वविद्यालय हैं? तो हरियाणा में कितने विश्वविद्यालय हैं? पंद्रह, अठारह, बीस या चौबीस। सी आंसर जो है ये ऑप्शन डी रहेगा, ट्वेंटी फोर, और एग्जाम की दृष्टि से जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक।
तो ये कौन था? हेमचंद्र, मोहन सिंह मंडार, हर्षवर्धन या इनमें से कोई नहीं। तो ये थे हेमचंद्र, इन्हें हेमू के नाम से जाना जाता था। तो ये जाए दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक था। हमारा अगला क्वेश्चन है grand old man of Punjab के उपनाम से इनमें से किसे जाना जाता है? लाला मुरलीधर, पंडित श्री राम शर्मा, पंडित नेकीराम शर्मा या राधा कृष्ण वर्मा को। सही आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा। जो लाला मुरलीधर है इन्हें grand old man of Punjab के उपनाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बल्लभगढ़ की जो जाट जो रियासत है इसका संस्थापक इनमें से कौन था? गोपाल सिंह, हेम सिंह, महिपाल या मेघ सिंह। से आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा, गोपाल सिंह जो है ये बल्लभगढ़ की जाट जो रियासत है इसके संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरियाणा के पहले स्पोर्ट यूनिवर्सिटी की स्थापना। चांसलर तो हमें पता लग चुका है कपिल देव है और सोनीपत के राई में ये यूनिवर्सिटी स्थित है। अब जो ये जो स्पोर्ट यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना इनमें से कब हुई थी? अगस्त 2019, सितंबर, अक्टूबर या नवंबर 2019 में। सही आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा, अगस्त 2019 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंडीगढ़ कार्य क्षेत्र का जो कार्य क्षेत्रफल है ये कितना है? 114, 130, 118 या इनमें से कोई नहीं। से आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा, 114 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एशिया में हरियाणा के किस जिले में सबसे अधिक गुलाब के जो फूल है ये पैदा होते हैं? चंडीगढ़ में, हिसार, राजस्थान या कैथल। सही आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा, सबसे अधिक जो गुलाबों की जो पैदावार है ये चंडीगढ़ में होती है। हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा भाखड़ा में उत्पादित कुल विद्युत से कितने प्रतिशत बिजली चंडीगढ़ को प्राप्त होती है? तीन पॉइंट पाँच, छः पॉइंट पाँच, चार पॉइंट पाँच या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा, तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत जो है ये हमारा सही आंसर रहेगा। दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन अच्छा लग रहे हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। लाइक और सब्सक्राइब करने से हमें कुछ नहीं मिलता, सिर्फ एक मोटिवेशन मिलता है, इसलिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा पूर्व प्रधानमंत्री जो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे, इन्होंने राजीव गांधी चंडीगढ़ में टेक्नोलॉजी पार्क का जो उद्घाटन है ये कब किया था? 25 सितंबर 2005, 28 मई, 28 दिसंबर या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर जो हमारा ये ऑप्शन ए रहेगा, 25 सितंबर 2005 को जो है ये टेक्नोलॉजी पार्क जो है इसका उद्घाटन किया गया था चंडीगढ़ में। हमारा अगला क्वेश्चन आएगा, हरियाणा के किस मुख्यमंत्री को शिक्षक भर्ती घोटाले में 10 साल की सजा हुई है? चौधरी बंसीलाल, ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी देवीलाल या मनोहर लाल खट्टर को? सी आंसर जो है ये ऑप्शन बी रहेगा। होम ओम प्रकाश चौटाला जो है इन्हें 10 साल की जो जेल में रहने की सज़ा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरनी जो क्षेत्र है इसमें कौन सा वृक्ष पाया जाता है? मोरनी का जो क्षेत्र है ये पंचकुला के आसपास का जो एरिया इसमें आ जाता है। तो कौन सा वृक्ष है वहाँ पर पाया जाता है? नीम, बरगद, चीड़ या पीपल? सी आंसर जो है ये हमारा ऑप्शन सी रहेगा। चीड़ जो के जो वृक्ष है ये मोरनी की पहाड़ियों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रिटिश सरकार के द्वारा शमसुल जो उलेमा है इसकी उपाधि से इनमें से किसे किसे संज्ञा दी गई है? सर शादीलाल, अल्ताफ हुसैन अली, लाला मुरलीधर या श्यामलाल एडवोकेट। सही आंसर जो हमारा ये ऑप्शन बी रहेगा। तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा शमसुल उलेमा की जो उपाधि है ये अल्ताफ हुसैन अली को दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर रोहतक से हरियाणा तिलक नामक जो साहित्य पत्रिका है इसका प्रकाशन किया गया था तो बलदेव सिंह, पंडित अमीलाल, पंडित श्री राम या लाला जो है काका राम। सी आंसर जो है हमारा ऑप्शन सी रहेगा। तो हरियाणा तिलक नाम से जो पत्रिका है इसका जो प्रकाशन है पंडित श्री राम शर्मा के द्वारा किया गया था। और दोस्तों ये जो जितने भी साहित्य पत्र पत्रिकाएं इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये सभी जो हमारे द्वारा वीडियो में कराए गए हैं। और दोस्तों अगर आपने वो नहीं देखे तो आप हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा, बाणभट्ट किसके जो है दरबारी कवि थे? हर्षवर्धन, कल्हण, अनंतपाल या गोपाल सिंह? से आंसर जो है हमारा ये ऑप्शन ए रहेगा। बाणभट्ट जो है ये बाणभट्ट के द्वारा हर्षचरित जो ग्रंथ है ये लिखा गया था और राजा हर्षवर्धन के जीवन पर ये आधारित है। अगला क्वेश्चन है कि भवानी में जो नौजवान भारत सभा है इसकी स्थापना किसने की थी? दौलत राम गुप्त, राधा कृष्ण वर्मा, बलदेव सिंह या बाबू दयाल शर्मा? सही आंसर जो है ये हमारा ऑप्शन बी रहेगा, राधा कृष्ण वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरियाणा में जो अम्बाला कंटोनमेंट छावनी जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1843 में, 48 में, तिरपन में या 1846 में? एग्जाम की दृष्टि से जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा। सी आंसर जो है ये ऑप्शन ए रहेगा। वर्ष 1843 में जो है अम्बाला जो छावनी है इसकी स्थापना हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा में जो शीतला माता का जो मंदिर है ये किस पैटर्न या डिजाइन किया गया है, किस वास्तुशिल्प पैटर्न पर इसको डिजाइन किया गया है? स्वयं हरियाणी, मुगलाई, राजस्थानी या सामान्य? सही आंसर जो है ये ऑप्शन सी रहेगा। तो हरियाणा में जो शीतला माता का जो मंदिर है ये जो है राजस्थानी जो वास्तुशिल्प कला है उसके उस पर जो है उसके आधार पर इसको डिजाइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में हमारा गांव जगमगाओ जो योजना है ये कब शुरू हुई थी? तो इसमें जो है गांव को लगभग जो है चौबीस घंटे बिजली दी जाती है। तो इसकी जो योजना है ये कब प्रारंभ हुई थी? एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह, पंद्रह अगस्त, बीस अक्टूबर या पंद्रह दिसंबर दो हज़ार पंद्रह। सी आंसर जो है ना ये ऑप्शन ए रहेगा। एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को जो है हमारा गांव जगमगाओ जो योजना है ये शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्काईलार्क, कालाम्ब, ब्लूजे स्मारक पर्यटन स्थल जो है इनमें से कहाँ पर स्थित है? सोनीपत, हिसार, पानीपत या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर जो हमारा ऑप्शन सी रहेगा, पानीपत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्मी नारायण मंदिर हरियाणा के किस जिले में जो है ये स्थित है? अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल या करनाल? तो सी आंसर जो है ये हमारा ऑप्शन बी रहेगा। लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है ये कुरुक्षेत्र में स्थित है। और जो कल्पना चावला तारामंडल, ब्रह्म सरोवर और शेख चिल्ली का मकबरा, तो ये सभी जो है कुरुक्षेत्र में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन आएगा, गुरुग्राम फर्रुखनगर मार्ग पर जो स्थित हरियाणा के सुल्तानपुर पक्षी विहार की जो खोज है ये किसने की थी? Peter Jackson, Thomas Roe, sir John Marshall या रॉबिन हुड के द्वारा। राइट आंसर जो है हमारा ये ऑप्शन ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीन बांसुरी जो नृत्य है ये हरियाणा में विशेष रूप से किस क्षेत्र में किया जाता है? बांगर, छिरका, नूह या होडल, पलवल में। सी आंसर जो हमारा ऑप्शन ए रहेगा, बांगर क्षेत्र में जो है बीन बांसुरी नृत्य जो है ये किया जाता है। और दोस्तों अगर आपने पहनावा, त्यौहार, उत्सव से संबंधित जो हमारी वीडियो है ये नहीं देखी है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। जितने भी इससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वे सभी जो हमारे द्वारा उसमें कराए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु तेग बहादुर शहादत देने दिल्ली जाते समय रास्ते में कितने तेरह दिन किस पवित्र स्थल पर रुके थे? गुरुद्वारा लखन माजरा, गुरुद्वारा रोहतक, मंजी साहिब या गुरुद्वारा महम का। से आंसर जो हमारा ये ऑप्शन ए रहेगा, गुरुद्वारा लखन माजरा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मामा बंजा की जो दरगाह है ये कहाँ पर है? एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, पहले भी जो है क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। माँ बाबा बंजा की जो दरगाह है ये कहाँ पर स्थित है? सोनीपत, पानीपत, रोहतक या झज्जर में। से आंसर जो है ये हमारा ऑप्शन ए रहेगा। सोनीपत में जो है ये दरगाह है और सोनीपत को कुंभी के मामले में जो प्रथम स्थान प्राप्त है। एटलस साइकिल जो है ये भी सोनीपत में ही बनती है। अगला क्वेश्चन है पंजाब के जो प्रथम मुख्यमंत्री थे डॉक्टर गोपीचंद भार्गव हरियाणा के किस जिले से संबंध रखते थे? हिसार, सिरसा, भिवानी या यमुनानगर। इनका जो संबंध है ये सिरसा से रहेगा और सिरसा में ही चौधरी देवीलाल जो यूनिवर्सिटी है ये बहुत प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है पद्मश्री सेठ किशन दास किस जिले से संबंध रखते थे? भिवानी, रोहतक, रेवाड़ी या पंचकुला। सही आंसर जो हमारा ये ऑप्शन बी रहेगा। पद्मश्री सेठ जो किशन दास जी जो थे इनका जो संबंध है ये रोहतक से रहेगा। अगला क्वेश्चन है विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना। विद्या संचारिणी सभा की जो स्थापना है इनमें से किन के द्वारा की गई थी? ऑप्शन है दयानंद, लाला हरदेव सहाय, माधुराम या पंडित नेकी राम शर्मा। सही आंसर जो हमारा ये ऑप्शन बी रहेगा। विद्या प्रचारिणी जो सभा है इसकी स्थापना लाला हरदेव सहाय के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन रहेगा समा नामक पर्यटन स्थल केंद्र हरियाणा के किस नगर में स्थित है? फरीदाबाद, कैथल, गुरुग्राम या जींद में। सही आंसर जो हमारा ये ऑप्शन सी रहेगा, गुरुग्राम। और इसको पहले जो गुड़गांव के नाम से जाना जाता था। शीतला माता का मंदिर जो है यहाँ पर बहुत प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है शाही कुली खां के द्वारा निर्मित आराम एक कौसर बाग ये कहाँ पर स्थित है? नारनौल, पानीपत, सोनीपत या करनाल में। राइट आंसर जो है ये हमारा ऑप्शन ए रहेगा, नारनौल। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सरस्वती नदी हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है? तो सरस्वती नदी जो हरियाणा में कहाँ से प्रवेश ये करती है? पिंजौर, कलेसर, पंचकुला या आदि बद्री से। सही आंसर जो है ये ऑप्शन डी रहेगा, आदि बद्री। और आदि बद्री जो है ये यमुनानगर में है और सरस्वती जो नदी है ये भी हरियाणा में ही स्थित है। तो यहाँ पर जो सरस्वती सरस्वती जो नदी हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है? तो ये आदि बद्री से प्रवेश करती है। और दोस्तों अगर आपने नदियों से संबंधित हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे भी आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। जितनी भी महत्वपूर्ण नदियाँ और ज़िले जो हैं इन सभी जो हमारे द्वारा वहाँ पर कराई गई हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।